थालो आज फीर आपको एक नया शुडिमेंट दिखाएंगे इधर आप देख रहा है कि चाय का समान है यह काफ है यह चीनी है इसमें पानी है इसमें तो हम आज चाय बनाएंगे और गैस पे नहीं इस आयरों से कप्टा को पेस किया जाता है लेकिन आज में कुछ इसका दूसरा इस्तमाल करूंगा इसका इस्तमाल करूंगा चाय बनाने के लिए इसलिए हम इसको रखने के लिए जाएगा बना लिया देखिए इसमें अराम से बैठ जाएगा बिल्कुल हिलेगा नहीं ताकि हम चाय बना पाए बिल्कुल नहीं हिल रहे हैं अब इसको कटता हूं स्टार्ट अब इसमें मैं इलेक्ट्री दे दिया हूं एदे कि इसमें लाइट जल रहे है यानि यह आयरोन अब चालू हो गिया है अब इसको इसके उपर डाखता हूं बिल्कुल सीधी करके रखूंगा ताकि चाय बनाने के लिए कोई दिक्काद ना हो तो दोस्तों अभी मैं एक का पानी रूँगा एक का पानी ले लिया हूं इसमें डाल दिया तो दोस्तों अभी थोड़ा इंदे जाकाना पड़ेगा जब तक पानी नहीं उलेगा इसमें चीनी या पात्ती नहीं डालेंगे आई पानी उबलने तक वेट कटता हूं तो देश्टो देखिए जो मेरा चाय है तो बिल्कुल उबलना शुरू हो गया पानी आप इसमें चिनी डालूंगा चिनी सैद के लिए ज्यादा बढ़िया नहीं है इसलिए थोड़ा ही डाला हूं अब शुरू पत्ती भी डाल दूँगा देखिए कितने बढ़िया उवाल नहीं है कितना बढ़िया उवालना शुरू हो गया देखिए अभी दूद भी डाल दूँगा थोड़ी देल में उवालना शुरू हो जाएड़ा देखिए चाय बढ़ने के लिए थोड़ा सा बाखी है वैस थोड़ा सा उबने दीजिए दोग, वदोदा है वगए? ठाओ वे लोगे वोगे लोगे वोगे अगैगा जब तक नहीं उब लेगा तो चाहा बढ़िया नहीं बढ़ेगा इसलिए थोड़ा ओबने के लिए छोड़ दे रहा हूं कितना बढ़िया उबाल गया तो दोस्तों कितना बढ़िया उबाल रहा है कि जैसे गैस पर चाहे बनाड़ा हूं कि तो मेराचाय बिल्कुल बन के तैयार हो गया अभी इसको चाॉनकेड काप में टालके के दिखाएंगा कि इसमें जो रहे क्या गैस से बना ऐसा चाय कुछ अलग है मेरेक हैल से एक यह इसा ही होगा क्योंकि इस में बस चाय को उबनना यह इसका काम है बाकी तो चिनी चाय पत्ती जो भी दिया वो रोज कड़ देता हूं ओई यह तो चलिए अभी आयरन को बंद कर देता हूं कि इस राम के सुझी रहते हुआ तो आप इसको छानेंगे दूसरों देखिए अभी भी हुआ रहा है कितना बढ़िया से बन गया देखियो कितना बढ़िया बन गया देखिए लचाने अजिए अभी अजाए रहा है कितना बढ़िया वढ़िया देखिया आप उे वटानेवेश ड़ड़िया प्राव कितना बढ़िया भी हुआ है अब पीके देखूंगा कि चाहे गैस जैसे बना है या कुछ और ही बनी है देखते हूं पीके चाह तो बिल्कुल बढ़िया बना कोई फड़क नहीं है गैस पे बना हुआ या आईरम से बना हुआ है कोई फड़क नहीं बढ़ा पुछ फड़क नहीं है इसमें टेस्ट अक बहुत बढ़िया है तो और पीके देखता हूं चाय बिल्कुल बड़िया बनाया तो दोस्तों में चाय बनाया उसका experiment successful हुआ है कुछ फड़क नहीं है चाय में तो दोस्तों आपको सरफ एक ही request है कि आप इस तरह का experiment मत करना क्योंकि यह बिजिली का समान है कुछ भी accident हो सकता है safety से करना हूँ लेकिन आप गलती से भी इस तरह का काम नहीं करना अगर आपको वीडियो अच्छे लगा हो तो वीडियो को share कर देना like कर देना